नमस्कार दोस्तों, मैं विनोद बाकुलिया एक बार फिर से आप सभी का हमारे YouTube channel Dhairya study point पे स्वागत है। आज की वीडियो में अपन डिस्कस करने वाले हैं सेमेस्टर फर्स्ट राजनीति विज्ञान के मूल आधार, जो आपका पॉलिटिकल साइंस का जो फर्स्ट पेपर लगने वाला है सेमेस्टर फर्स्ट में, उसके आज अपन इम्पोर्टेंट क्वेश्चन स्टार्ट कर रहे हैं। सबसे पहले दो दो अंकों के जो आपके दस क्वेश्चन आने वाले हैं उन पर मैं लगातार वीडियो लेकर आऊँगा। निबंधात्मक क्वेश्चनों जो 20-20 अंकों के क्वेश्चन आएंगे उस पर मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं, उसमें जाकर देख लीजिए कौन-कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। ठीक है, तो इसमें मैं जो जितने भी प्रकार के आपके क्वेश्चन लाया हूं वो बुक से लाया हूं, ठीक है, सीरीज से नहीं लाया हूं क्योंकि सीरीज में शॉर्ट में दे रखा होता है। सीरीज, सीरीज अभी मत पढ़ो, ठीक है, जब एग्जाम टाइम आए उस टाइम पढ़ लेना। यदि किताब से ज-, सबसे ज़्यादा बेटर रहेगा आपके लिए, किताब ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ोगे तो आपके लिए बेनिफिट सबसे ज़्यादा उसमें रहेगा। ठीक है, तो मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आ रहा हूँ और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को दबा लो। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, ताकि मैं इसका जो पार्ट टू डालूँ वो आप तक समय, अ, से आपके पास में पहुंच जाए। टेलीग्राम से नहीं जुड़े हो तो टेलीग्राम से जुड़ जाओ, क्योंकि वहां पर सबसे पहले अपडेट आपको बीए से रिलेटेड मिल जाती है। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, संविधानवाद का अर्थ क्या है? ये आपके जितने भी सिलेबस दे रखा है उसके आधार पर ये बनाए गए हैं। सबसे तीन चार क्वेश्चन ऐसे आते हैं दो दो अंकों के, जिसमें अर्थ पूछ-, पूछता है वो शब्दों का। तो जो पूरा सिलेबस है उसके आधार पर आज की वीडियो में अपन दस क्वेश्चन जितने भी देखेंगे उसमें आपको बताया जाएगा कि किस शब्द का अर्थ क्या है और उससे क्वेश्चन जरूर आएगा। ठीक है, तो संविधानवाद क्या है अर्थ से ही पता लग रहा है। अब इसका दो स-, संदर्भ में अर्थ दे रखा है। ठीक है, पहला है संविधानवाद के सीमित एवं व्यापक दो अर्थ है। एक तो सीमित तरीके से, छोटे तरीके से अर्थ दे रखा है और एक व्यापक दे रखा है। तो सीमित तरीके से अर्थ देख लो। ए, सीमित अर्थ में संविधानवाद का अर्थ एक ऐसी अवधारणा जो संविधान के अनुसार शासन पर बल देती है। संविधान के अनुसार शासन ही संविधानवाद है। पीले कलर में आपको जो दिख रहा है यही इसका मूल है। यदि इसको समझ गए ना तो बाकी जो पी-, नीचे लिखा हुआ है उसको आसानी से समझ जाओगे। संविधान के अनुसार ही शासन, यानी कोई भी देश होता है उसका संविधान होता है और उसके अनुसार शासन होता है। अब ऐसे भी नहीं समझोगे आप, ठीक है, मैं समझाता हूँ बढ़िया तरीके से आपको। इंडिया में 1950 में संविधान लागू हुआ।
क्यों हुआ? पूरे देश का संचालन करने के लिए। और आज तक संविधान का पालन हो रहा है, सारी की सारी चीजें हो रही हैं। अब आपके सामने चुनाव है, तो ये चुनाव संविधान में दे रखा है। संविधान में बताया गया है कि चुनाव ऐसे होंगे, मुख्यमंत्री ऐसे बनेगा, एमएलए ऐसे बनेगा, सरपंच ऐसे बनेगा, प्रधानमंत्री कैसे बनता है, लोकसभा किस प्रकार कार्य करती है, राज्यसभा, राज्यपाल, राष्ट्रपति किस प्रकार कार्य करेंगे, ये सारी की सारी संविधान में दे रखी हैं। तो कोई भी देश होता है उसका संविधान किससे वो कोई भी देश होता है उस वो कैसे चलता है? संविधान के अनुसार। तो संविधान के अनुसार जो शासन होता है ना उसको संविधानवाद कहते हैं शॉर्ट अर्थों में। तो ये दो विद्वान हैं, इन्होंने भी वही चीज बोली है। कोरी व अब्राहम के अनुसार स्थापित संविधान के अनुसार शासन किए जाने को संविधानवाद। वही बात है, स्थापित संविधान हमने स्थापित कब किया संविधान को? 1950 में, और उसके अनुसार ही अपन शासन कर रहे हैं तो वो संविधानवाद हो जाएगा, बिल्कुल ईजी है। अब व्यापक अर्थों में बस इसको थोड़ी सी बढ़ा दिया है बात को, पीले अक्षरों में जो दिख रहा है उसको वो थोड़ा वो और बढ़ा दिया है इसको, बस और कुछ भी नहीं है इसमें। संविधानवाद का व्यापक अर्थ, संविधान का अर्थ केवल स्थापित संविधान अथवा उसकी विधि के अनुसार शासन नहीं है, ठीक है। ऊपर जो बताया गया है उसके अनुसार ही पालन करना संविधान नहीं है, ठीक है। अब उसको आगे बढ़ा रही है। अपितु संविधान का मूल आधार यह है कि स्वयं संविधान एवं विधि इस प्रकार की होनी चाहिए कि वे निरंकुश एवं स्वेच्छाचारी शासन के स्थान पर उचित एवं मर्यादित शासन की स्थापना करते हो, ठीक है। तो ये इसमें ये और जोड़ दिया कि संविधान ऐसा होना चाहिए, संविधान में जो कानून ऐसे होने चाहिए जो उचित हो, मर्यादित हो, ऐसे नहीं होने चाहिए कि निरंकुश कोई भी किसी भी व्यक्ति ने बना दिया और वो जनता पर अत्याचार कर रहा है, ऐसा कानून आपने बना दिया अपनी इच्छा से। स्वेच्छाचारी का मतलब अपनी इच्छा से आपने संविधान बना दिया और उसमें जनता की भलाई है ही नहीं। तो इसमें यही कहा गया है कि उचित और मर्यादित संविधान होना चाहिए, इसमें यह कहा गया है, ठीक है। तो बढ़िया तरीके से आपको समझ आ गया होगा। प्रश्न नंबर दो, लोकतंत्र का अर्थ क्या है? लोकतंत्र आपने बार बार सुना होगा, डेमोक्रेसी, ठीक है। लोकतंत्र हमारी जो शासन व्यवस्था वो कैसी है? लोकतंत्रात्मक शासन व्यवस्था है, ठीक है। लोकतंत्र अंग्रेजी शब्द, अब ये शब्द कैसे बनाया लोकतंत्र वो देखते हैं। अंग्रेजी शब्द डेमोक्रेसी का हिंदी अनुवाद है और इसको क्या बोलते हैं? लोकतंत्र भी बोलते हैं, जनतंत्र भी बोलते हैं, प्रजातंत्र भी बोलते हैं। तीन नाम है इसके, ठीक है, डेमोक्रेसी के। इसका डेमोक्रेसी को हिंदी में करोगे तो तीन नाम निकलेंगे, ठीक है। अब ये डेमोक्रेसी है ना जो किस भाषा के शब्द से बना है वो देख लो।
डेमोक्रेसी ग्रीक भाषा के demos, D E M O S, demos तथा क्रेटिया K R A T I A के सहयोग से बना है, ठीक है। तो डेमोक्रेसी के टुकड़े कर दिए यहाँ पर, डेमोस और क्रेटिया सबसे बना है। अब इसका अलग अलग अर्थ बता रहा है, देखो डेमोस का अर्थ भीड़ से है, लेकिन आधुनिक काल में इसका अर्थ जनता से ले लिया गया। पहले इसका अर्थ क्या लगाया जाता था, डेमोस, डेमोस का भीड़ से लगाया जाता था, लेकिन जैसे जैसे आधुनिक जमाना आया उस टाइम इसका नाम अब क्या बोला जाता है, इसको जनता बोला जाता है, ठीक है। क्रेटिया जो ऊपर ऊपर आपने शब्द देखा उसका अर्थ है शक्ति, अर्थात दोनों शब्दों को यदि आप मिलाओगे तो डेमोक्रेसी बनेगा और डेमोक्रेसी का शाब्दिक अर्थ होगा जनता की शक्ति। इन दोनों को मिला दो, या फिर जनता की शक्ति पर आधारित शासन तंत्र से है, तो ये शासन तंत्र और इसमें मिक्स कर दिया और बात वही है, जनता की शक्ति पर आधारित जनतंत्र यानी सॉरी शासन तंत्र से है, ठीक है। तो ये ज्यादा चेंज नहीं किया है, तो इसको बढ़िया तरीके से कर लेना। मैं बढ़िया तरीके से आपके लिए मेहनत कर रहा हूँ और आपको भी मेहनत करने की जरूरत है, ठीक है। प्रश्न नंबर तीन, अधिनायक तंत्र जिसे अपन तानाशाही बोलते हैं ना, का अर्थ क्या है? ये जो डेमोक्रेसी लोकतंत्र है उसके विपरीत है, ठीक है। मैं समझाऊँगा कैसे। अधिनायक तंत्र में अधिनायक एक शब्द निकल रहा है, यानी एक व्यक्ति का शासन। तो आग, अपना आगे बढ़ ले पढ़ लेते हैं इसमें। अधिनायक तंत्र एक ऐसी शासन प्रणाली है जिसमें शासन की संपूर्ण शक्ति एक व्यक्ति जो शासक होता है ना के हाथ में केंद्रित रहती है। अधिनायक तंत्र या तानाशाही शासन क्या होता है कि एक व्यक्ति के हाथों में सारी शासन व्यवस्था रहती है। वर्तमान में लोकतंत्र है क्या, उसमें एक व्यक्ति के हाथों में शासन व्यवस्था रहती है क्या? नहीं रहती। आप सोच रहे हो प्रधानमंत्री वो तो ए, उसके हाथों में शक्ति नहीं रहती है, नहीं रहती है। उसके जो मंत्री होते हैं कुछ शक्तियां उनके हाथों में भी रहती हैं और सारी शक्तियां लोकतंत्र में जनता के हाथों में रहती हैं, क्योंकि प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री, इन सबको किसने चुना है? जनता ने चुना है। जनता यदि सरकार को गिराना चाहे तो दो मिनट में गिरा सकती है। तो जनता के पास में लोकतंत्र में शक्ति होती है, लेकिन यहाँ पर अधिनायक तंत्र उसके विपरीत है, एक व्यक्ति के हाथों में सत्ता होती है। जैसे प्राचीन काल में आप राजा देखोगे, जो राजा होता है उसके हाथों में शक्तियां होती थी, तो वो के एक प्रकार से तानाशाही शासन पर मान सकते हैं। अधिनायक तंत्र इसका एक अच्छा उदाहरण है, एक राजा का शासन। ठीक है, तो प्राचीन काल में तो अधिनायक तंत्र ही चलता था, राजतंत्रात्मक शासन होता था जिसे अपन तानाशाही भी बोलते हैं। ठीक है, तो बढ़िया तरीके से समझ में आ गया होगा। यह व्यक्ति, अब इसके बारे में बता रहा है, यह व्यक्ति सर्वोच्च होता है और किसी के भी प्रति उत्तरदायी नहीं होता। क्या एक राजा होता है वो किसी के प्रति उत्तरदायी होता है क्या? नहीं होता है। वैसे मान लिया गया कि वो मंत्री के प्रति उत्तरदायी होता है, मंत्री की सलाह लेनी चाहिए एक राजा को, ऐसा किताबों में बोला गया है, लेकिन वास्तविकता वही है कि सारे रूल वही बनाता था राजा ही। तो सब शक्तियां राजा के हाथों में होती थी और तानाशाही शासन भी एक प्रकार का राजा से संबंधित एक प्रकार की शासन व्यवस्था पर मान सकते हैं। बेस्ट उदाहरण है राजा। ठीक है, अब यहाँ पर अपन जो परिभाषा इसकी देख लेते हैं, तानाशाही की परिभाषा क्या है, अधिनायक तंत्र की परिभाषा क्या है, इसको देख लेते हैं। फोर्ड, राज्याध्यक्ष द्वारा गैर कानूनी शक्ति प्राप्त करना ही अधिनायक तंत्र है। राज्य का जो अध्यक्ष होता है, कोई चलाने वाला, वो गैर कानूनी तरीके से शक्ति का प्रयोग करके सत्ता को हथिया लेता है और उस पर शासन करता है। जैसे मान लीजिए आप किसी शासक का उदाहरण लेना चाहो तो जैसे घनानंद था, तो उसको पराजित किसने किया? चंद्रगुप्त मौर्य ने किया और उसकी सत्ता को हथिया लिया। सीधी सी बात है। मौर्य साम्राज्य का अंतिम शासक था बृहद्रथ, उसकी हत्या किसने की थी? पुष्यमित्र शुंग ने की थी और उसका सेनापति था, और अपनी शक्ति के बल पर उसको मारकर शुंग वंश की स्थापना की, ये भी देखा। उसी प्रकार यहाँ पर भी वही चीजें बताई गई हैं कि राज्य का जो अध्यक्ष होता है वो गैरकानूनी तरीके से शक्ति पर अधिकार कर लेता है और मनमानी तरीके से इसमें शासन किया जाता है। ठीक है, सोल्टाउ, सोल्टाउ क्या है वो बोल रहा है यहाँ पर परिभाषा दे रहा है, अधिनायक तंत्र एक व्यक्ति का शासन होता है, हमने देख लिया इसके बारे में तो, जिसने अपने पद को मुख्यतः वंशानुगत आधार पर प्राप्त नहीं किया। वंशानुगत का मतलब क्या होता है? वंश के अनुसार। भाई पिता राजा है तो उसका पुत्र भी राजा ही बनेगा, ऐसा ऐसा शासन क्या होता है? वंशानुगत शासन होता है। लेकिन इसमें यह बताया गया है कि वंशानुगत आधार पर शासन वहां पर वो व्यक्ति नहीं प्राप्त करता, पर अपितु शक्ति या सहमति अथवा दोनों के उपयोग से प्राप्त किया जाता है। ठीक है, वो या तो शक्ति से प्राप्त करेगा शासन, या फिर किसी की सहमति से प्राप्त करेगा, या दोनों के प्रयोग से वो प्राप्त कर लेगा। वह निरपेक्ष प्रभु सत्ता प्राप्त करता है और इसका प्रयोग वह कानून के बजाय मनमाने आदेशों को लागू करके करता है। यानी सत्ता मिलने के बाद वो मनमानी तरीके से शासन चलाता है, अपने आदेश खुद बनाता है, उस पर जनता का नियंत्रण नहीं होता है, उसके अनुसार जनता को चलना पड़ता है। दबाव समूह का अर्थ क्या है? समाज के विभिन्न आर्थिक, सामाजिक, धार्मिक अथवा सांस्कृतिक वर्ग अपने हितों की प्राप्ति एवं रक्षा के लिए समूह की स्थापना की जाती है। ठीक है, यानी समाज में बहुत सारे वर्ग होते हैं। आर्थिक यानी अर्थव्यवस्था संबंधित, पैसों से संबंधित कि व्यवसाय किस प्रकार किया जाए, पैसों से संबंधित आर्थिक, सामाजिक यानी समाज में जो वर्ग बटे हुए हैं जाति के अनुसार वो, धार्मिक धर्म जो जो जैसे कोई हिंदू समाज को मानता है, हिंदू धर्म को मानता है सॉरी, तो उसका एक अलग से संगठन बन जाएगा सांस्कृतिक दृष्टि से। इन सभी इन सभी में एक ऐसे समूह का निर्माण हो जाता है, एक समूह का निर्माण हो जाता है। क्यों? अपने हितों की प्राप्ति करने के, रक्षा करने के लिए, क्योंकि समाज में सब अपने अपने हितों को देखते हैं तो समूह बना लेते हैं समाज में। ठीक है, उदाहरण के लिए जैसे उत्तर प्रदेश में भीम आर्मी की स्थापना हुई, क्यों हुई? दलित समाज के लोगों ने भीम आर्मी की स्थापना की, जैसे चंद्रशेखर रावण जिसे बोला जाता है, उसने क्यों की? दलितों के जो अधिकार है उनको दिलाने के लिए, महिलाओं का रेप होता था उसको करने के लिए। अब वो संगठन है ना जो बहुत भारी संगठन बन रहा है, क्यों? क्योंकि सामाजिक क्षेत्र में दलितों को वो अधिकार दिलाने के लिए। तो इस प्रकार है ना जो समूह का निर्माण हो जाता है। अब ये समूह आगे चलकर है जो बड़ा समूह बनता है, कैसे? अतः ऐसे समूह को हित समूह कहा जाता है। ठीक है, किंतु जब ये हित समूह अपने हित की रक्षा एवं वृद्धि के लिए राज्य की विधायी एवं प्रशासनिक क्रियाओं को प्रभावित करने लगते हैं तो इन्हें दबाव समूह कहते हैं। अब जो भीम आर्मी है मान लीजिए, वो धीरे धीरे बड़ा संगठन बन चुका है, आपके सामने है, पूरे भारत में जगह जगह हर राज्य में भीम आर्मी खड़ी हो गई। अब वो राज्य पीले अक्षरों में जो दे रखा है उसको पढ़ो, राज्य की विधायी और प्रशासनिक क्रियाओं को प्रभावित करता है। उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ की सरकार है, लेकिन चंद्रशेखर रावण जो है जब भी दलित समाज के साथ में कुछ भी होता है तो वो खड़ा हो जाता है और आंदोलन करता है। तो इससे प्रभावित कौन हो रहा है? योगी आदित्यनाथ प्रभावित होगा होगा ना, वहां का प्रशासन प्रभावित होगा।
तो ऐसे जो संगठन है, जैसे भीम आर्मी जैसा संगठन है, उसको अपन दबाव समूह बोल सकते हैं, ठीक है, क्योंकि वो वहाँ की सरकार है उसको नियंत्रित कर रहा है, उसको प्रभावित भी कर रहा है, ठीक है। प्रश्न नंबर पांचवा, नारीवाद को परिभाषित कीजिए। नारीवाद इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका, ठीक है, बड़ा क्वेश्चन भी बनता है इसमें। पहला देखो यहाँ पर परिभाषा देख लेते हैं सबसे पहले तो। नारीवाद राजनीतिक आंदोलन का एक सामाजिक सिद्धांत है जो स्त्रियों के अनुभव से जनित उत्पन्न है, ठीक है। नारीवाद जो है ना वो राजनीतिक आंदोलन है एक प्रकार का, और उसमें क्या है, एक सामाजिक सिद्धांत है, ठीक है, और ये स्त्रियों के अनुभव से उत्पन्न हुआ है ये नारीवाद, ठीक है। कौन कह रहा है? मुक्त ज्ञान कोश विकिपीडिया, ठीक है, ये बोल रहा है। दूसरी चमन नाहर इसकी परिभाषा देते हैं। नारीवाद नारी की, की लगा देना इसके बीच में, ठीक है, नारी की सत्ता से संबंधित ऐसा आधारभूत विचार है वह अन्यों पर निर्भरता वाली पराधीनता की स्थिति से स्वतंत्र हो जाए, ठीक है। तो ये एक ऐसी विचारधारा है जो, जो महिलाएं हैं वो दूसरों पर निर्भर हैं, पुरुषों पर निर्भर हैं, वो स्वतंत्र हो जाए और अपना जीवन खुद जी सके, इसमें ये बताया गया है। उन, उनको है ना जो समाज में सारी चीजों की स्वतंत्रता हो, ठीक है। ये कौन बोल रहा है? चमन नाहर। उपयुक्त परिभाषाओं से स्पष्ट होता है। वे दोनों परिभाषा क्या स्पष्ट कर रही है? नारीवाद स्त्रियों के अनुभव से उत्पन्न एक सामाजिक सिद्धांत है। किससे, किसके अनुभव से उत्पन्न हुआ है ये नारीवाद? स्त्रियों के अनुभव से, और एक सामाजिक सिद्धांत है। दूसरी परिभाषा में क्या बोला गया है? नारीवाद स्त्री की मुक्ति की अवधारणा है। मुक्ति का मतलब स्वतंत्र, उनको स्वतंत्रता मिलनी चाहिए समाज में, अर्थात यह पुरुष जाति के शोषण से स्त्री जाति की मुक्ति का सिद्धांत है। यानी जो पुरुष महिलाओं पर शोषण करते हैं उससे छुटकारा दिलाना चाहता है नारीवाद, और एक प्रकार के आंदोलन है, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीजें आपको बढ़िया तरीके से क्लियर हो रही होंगी। इसके बाद में छठा क्वेश्चन, शक्ति का अर्थ स्पष्ट कीजिए। ये सारे के सारे आपके टॉपिक दे रखे हैं, इनका अर्थ लेकर आया हूं मैं सिर्फ, ठीक है, क्योंकि अर्थ से क्वेश्चन आता है। प्राचीन भारतीय विचारकों ने शक्ति का एक अर्थ बल प्रयोग एवं दमन के रूप में स्वीकारा है। शक्ति का अर्थ यहाँ पर किससे लिया गया? बल प्रयोग एवं दमन के रूप में स्वीकार किया है प्राचीन जो विचारक रहे उन्होंने। बल प्रयोग एवं दमन से कैसे? जैसे किसी के पास में शक्ति आ जाती है ना, तो उस, उसके पास में क्या आता है, एक बल आता है, एक ताकत आती है, और वो उस शक्ति के द्वारा जो भी अपराध कर रहा है उसको दंड देता है उस शक्ति के द्वारा, उसका दमन कर देता है। जैसे नीचे दे रखा है मनु, मनु कहता है दंड द्वारा दुष्टों का दमन करना शक्ति है, ठीक है। राय एक राजा होता था, उसके पास में बहुत सारी शक्तियां होती थी, सेना होती थी, और उस शक्ति के द्वारा वो दंड निर्धारित करता था, कोई गलत करता था और ज्यादा ही गलत किया है तो उसके, उसको प्राण दंड देता था। क्यों? क्योंकि राजा के पास में शक्ति है, उस शक्ति के द्वारा ये सारे सारे कार्य कर रहा है। कुछ विद्वानों ने शक्ति का संबंध नियंत्रण से स्वीकारा है। सही बात है, एक प्रकार शक्ति के द्वारा अपन नियंत्रण भी स्थापित करते हैं ना। जैसे मुख्यमंत्री है राजस्थान में, मान लीजिए, वो मुख्यमंत्री के पास में शक्ति है, तभी तो वो अपन के ऊपर नियंत्रण स्थापित किए हुए है। जैसे पुलिस के पास में शक्ति दी दे रखी है तो अपन अपन है अपन है ना जो पुलिस के सामने ज्यादा नहीं बोल सकते, क्योंकि भाई उसके पास भी पावर है। तो पावर है ना जो अपन के ऊपर नियंत्रण स्थापित करती है। उनका मत है कि शक्ति व्यक्तियों के व्यवहार को नियंत्रित करती है। सही बात है, शक्ति व्यवहार को भी नियंत्रित करेगी। जैसे मान लीजिए हमारे एरिया में डीएमआई यानी आईएएस एक अधिकारी आई, मान लीजिए टीना डाबी आ गई मान लीजिए, वो जैसे वैसे तो जैसलमेर में है लेकिन टीना डाबी हमारे एरिया में आ जाती है, तो अपन उससे अच्छा व्यवहार करेंगे, बुरा अच्छा व्यवहार करेंगे, क्योंकि भाई साहब उसके पास में शक्ति है, एक आईएएस अधिकारी है वो। तो अपन के व्यवहार को उसने नियंत्रित किया या नहीं किया, क्योंकि उसके पास में शक्ति ने हमारे को नियंत्रित किया, ठीक है। परिभाषा रॉबर्ट बायस्टेड के अनुसार शक्ति बल प्रयोग की योग्यता है, न कि उसका वास्तविक प्रयोग। शक्ति है ना जो बस दिखावे के रूप में ही होता है कि भाई कोई व्यक्ति है ना जो उसको प्रयोग कर सकता है, लेकिन उसका वास्तविक प्रयोग नहीं किया जाता है। जैसे एक आईएएस अधिकारी होती है, उसके पास में शक्ति होती है, तो वो क्या हमेशा ही उस शक्ति का प्रयोग करता है क्या? नहीं करता, क्योंकि लोगों में डर है कि ये कर सकता है लेकिन वो करता नहीं है, ज्यादा ही बात बिगड़ जाती है तब करता है। तो इसमें भी ये कहा गया है, इसका वास्तविक प्रयोग नहीं है शक्ति का, ठीक है। तो ये क्लियर हो जाएगा आपका। सातवां क्वेश्चन है, सत्ता को परिभाषित कीजिए, या इस प्रकार भी क्वेश्चन आ सकता है कि सत्ता का अर्थ क्या है। हिंदी शब्द सत्ता अंग्रेजी के शब्द अथॉरिटी का अनुवाद है। जो आप सत्ता शब्द देख रहे हो वो अंग्रेजी के किस शब्द से बना है? अथॉरिटी, ठीक है। अब ये अथॉरिटी किस शब्द से बना है, देखो इसकी उत्पत्ति है ना जो लैटिन भाषा के शब्द ऑक्टोरिटास से हुई है, ठीक है। ऑक्टोरिटास से ये बना है अथॉरिटी शब्द, जिसका अर्थ है बढ़ाना, ठीक है। अर्थात जब शक्ति को औचित्यपूर्णता औचित्यपूर्णता प्राप्त हो जाती है तो उसमें गुणात्मक वृद्धि हो जाती है और वह सत्ता बन जाती है। कहने का मतलब जो शक्ति है ना, उसको जब संवैधानिक मान्यता मिल जाती है ना, तो उसमें है ना अपने आप ही गुणात्मक वृद्धि हो जाती है, ताकत और बढ़ जाती है और वो सत्ता में कन्वर्ट हो जाती है, ठीक है। जैसे मान लीजिए एक मुख्यमंत्री है, वो पहले मुख्यमंत्री नहीं था, लेकिन जैसे ही उसको पद मिला तो उसकी शक्ति है ना जो दुगनी हो गई, बहुत ज्यादा हो गई, ठीक है। यदि मान लीजिए आपको एमएलए बना दिया जाए तो जब चुनाव में खड़े हुए थे तब आपके पास में कोई शक्ति नहीं थी, लेकिन जीतने के बाद यानी औचित्यपूर्णता यानी आपको संविधान के द्वारा ताकत मिल गई है, और ताकत मिलते ही आप देख लो एमएलए की क्या ताकत होती है, उसके जो पद है उसमें शक्ति आ जाती है, ठीक है। परिभाषा हेनरी फेयोल, सत्ता आदेश देने का अधिकार है तथा इसे लागू कराने की शक्ति है, ठीक है। सत्ता के द्वारा अपन जो आदेश देते हैं और उसे लागू भी करवाते हैं शक्ति के द्वारा, ठीक है। एक नेता होता है जो आदेश देता है अपने अधिकारियों से ये करना है, और जो कोई नहीं करे ना उसको शक्ति के द्वारा उसको लागू भी करवाता है वो। आठवां है प्रत्ययवाद या आदर्शवाद का अर्थ स्पष्ट कीजिए। ये दोनों तरह से आ सकता है, आदर्शवाद का अर्थ बताओ या प्रत्ययवाद का अर्थ बताओ, ठीक है। इसके साथ में परिभाषा भी मैं देते चले जा रहा हूँ ताकि परिभाषा पूछ ले तो परिभाषा भी आप बता पाओ। प्रत्ययवाद अंग्रेजी शब्द आइडियलिज्म का हिंदी अनुवाद है जिसकी उत्पत्ति आइडिया शब्द से हुई है। इसी में आइडियलिज्म में ही ये निकल रहा है आइडिया शब्द, ठीक है। इसके बाद में देखो जो आइडिया अपन ने जो शब्द निकाला है अंग्रेजी का, वो किससे बना है। देखो आइडिया का अर्थ विचार अथवा प्रत्यय है, ठीक है। ये जो आइडिया शब्द है उससे दो शब्द निकल रहे हैं ना, विचार और प्रत्यय, ठीक है। यह विचारधारा मानती है कि सभी दृश्य और अदृश्य जगत का आधारभूत कारण विचार जगत है। यानी हमें जो दृश्य जो दिखता है इस संसार में और जो नहीं दिखता है, वो जो जगत है ना, उसका कारण क्या है? एक विचार है, इसमें यह बताया गया है, ठीक है। प्रत्ययवाद राज्य एवं इससे संबंधित समस्याओं पर यथार्थवादी एवं भौतिक ढंग से विचार नहीं करता है, अपितु आदर्शवादी एवं इंद्रियातीत ज्ञान के आधार पर विचार करता है। इसे ही आदर्शवाद कहा जाता है। यानी इसमें आदर्शवादी और इंद्रियों के द्वारा जो ज्ञान प्राप्त होता है, उस विचार के द्वारा ही इसमें सारी की सारी चीजें की जाती हैं। तो यही आदर्शवाद है, ठीक है। इसके बाद में नौवां क्वेश्चन है, परंपरागत दृष्टिकोण के अनुसार राजनीतिक विज्ञान को परिभाषित कीजिए। ये दोनों क्वेश्चन एक ही हैं, लेकिन आप कोई सा भी इसमें करना चाहो, मेरे हिसाब से दसवां क्वेश्चन आपके लिए बेस्ट रहेगा। इसमें दोनों तरह से क्वेश्चन पूछ सकता है, यानी इनके आंसर है ना जो अलग-अलग तरीके से हो सकते हैं। तो पहला ये नौवां देख लेते हैं। इसमें क्या बताना है कि जो दृष्टिकोण राजनीति विज्ञान के बांटे गए, परंपरागत दृष्टिकोण, आधुनिक दृष्टिकोण, तो परंपरागत दृष्टिकोण के अनुसार राजनीति विज्ञान की परिभाषा पूछ रहा है। तो पहले यहाँ पर क्या है, राजनीति विज्ञान केवल राज्य का अध्ययन है, दूसरे में राजनीति विज्ञान केवल सरकार का अध्ययन है, तीसरे में राजनीति विज्ञान राज्य और सरकार दोनों का अध्ययन है। तो बिल्कुल ईजी है, पहले में राज्य याद कर लो, दूसरे में सरकार याद कर लो, तीसरे में ये राज्य और सरकार दोनों याद कर लो, बस। ये क्वेश्चन वो ही है, लेकिन ये इसमें परिभाषा मैंने डाल दी, गार्नर और लीकॉक, प्रसिद्ध परिभाषा है ये, ठीक है। गार्नर ऐसा पूछ सकता है कि गार्नर के अनुसार परिभाषित कीजिए परंपरागत दृष्टिकोण से राजनीति विज्ञान को, गार्नर के अनुसार परिभाषित कीजिए, ऐसा वो क्वेश्चन बनाकर दे सकता है। तो यहाँ पर देख लो, गार्नर के अनुसार राजनीति विज्ञान के अध्ययन का प्रारंभ और अंत राज्य के साथ होता है। ऊपर भी हमने दे, दे, देख लिया पहले में ही, राज्य का अध्ययन है, उसी से ये यानी राजनीति विज्ञान का अध्ययन का प्रारंभ किससे होता है? राज्य से, और अंत भी राज्य से ही होता है। लीकॉक, राजनीति विज्ञान सरकार से संबंधित शास्त्र है, ठीक है। तो मैंने बढ़िया तरीके से आपको समझा दिया है, अभी सीरीज पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, यदि इनको भी पढ़ लोगे तो अच्छे अंक आने वाले हैं। क्वेश्चन मैंने बनाकर दे दिए हैं।
मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू.